मित्रों, Rajasthan में चारों ओर हाहाकार की स्थिति है। अब Rajasthan में हाहाकार नहीं सहेगा Rajasthan. कल 1 अगस्त को जो Rajasthan का सचिवालय है, मुख्यमंत्री का कार्यालय है, उसका बहुत बड़ा घेराव कल होना है। Rajasthan में महिलाओं पे अत्याचार नंबर 1 पे है, बहन बेटियां सुरक्षित नहीं है, दलितों पे अत्याचार नंबर 1 पे है तो कहीं Rajasthan में है, और बेरोजगारी नंबर 1 पे है तो वह Rajasthan प्रदेश है। Rajasthan में जंगल राज है, कानून व्यवस्था ठप हो चुकी है। 28 तारीख को 24 घंटे के अंदर 21 घटनाएं घटी है। 24 घंटे के अंदर 28 जुलाई को 21 घटनाएं घटी है, जिसमें बूंदी के लाखेरी गांव में महिला के घर में घुस करके उसकी हत्या, पाली के भीमगढ़ में युवक की हत्या, करौली में 7 दिन पुरानी लाश मिली। एक मैं 24 घंटे की बात बता रहा हूं, 28 तारीख से 29 तारीख के बीच में। जयपुर में सरेआम, जो राजधानी है, जहां अशोक गहलोत जी का निवास है, जयपुर के सदर इलाके में एक आदमी को चाकू से गला चीर दिया जाता है। वहीं चित्तौड़गढ़ में युवक की डालीचंद जटिया की लाश मिलती है, हत्या हुआ है। करौली में सरेआम 4 लुटेरों में घु-, लुटेरों ने घुस करके महिला की हत्या की। यह वही करौली है जहां एक लड़की का अभी कुछ दिन पहले अपहरण किया गया, हत-, रे-, गैंग रेप किया गया, गोली मारी गई, उसको तेजाब डाला गया, उसके बाद उसको कुएं में फेंक दिया गया। यह वही करौली की घटना है। 12 में रामलाल गुजर हत्या कर दी जाती है। भरतपुर में दिन दहाड़े फायर करके 2 लोगों को गोलियों से उड़ा दिया जाता है। ये 24 घंटे के अंदर बता रहा, अभी कुछ 2 दिन पहले की अ-, केवल 24 घंटे के अंदर 21 हत्या की वारदात हुई है, जिसे महिलाओं का रेप हुआ। जोधपुर में मथनिया में महिला को किडनैप किया जाता है और किडनैप करने के बाद उसका दुष्कर्म किया जाता है। और जयपुर के जालूपुरा में दो दिस-, दो लोगों ने महिला के साथ दुष्कर्म किया। पाली में हृदय विदारक घटना, 14 साल की लड़की का रेप किया जाता है, गैंग रेप होता है और पाली में उसका फिर उसके बाद वीडियो वायरल किया जाता है। जयपुर के प्रतापनगर में इलाके में युवती का रेप किया जाता है और तो और केकड़ी में शिक्षिका के साथ दुष्कर्म होता है। ये 24 घंटे की घटनाएं बता रहे हैं, आप समझिए कितना भयावह स्थिति Rajasthan में है। इसी प्रतापगढ़ में एक असली एक टीचर के साथ छेड़खानी होती है और 6 छात्राओं के साथ दुष्कर्म के प्रयास होता है। चुरू, चूरू में, चूरू में एक विवाहिता मैरिड जो महिला है उनका अपहरण किया जाता है और दुष्कर्म किया जाता है। अजमेर में भी इसी प्रकार की घटना घटती है। चौ बाड़मेर में बाड़मेर में नागा नाबालिग लड़की के साथ गैंग रेप किया जाता है। एक दिन के अंदर 21 घटनाएं रेप की, हत्या की, बलात्कार की और आ, सीधे गोली मार देने की घटना ये Rajasthan में हो रही है और Rajasthan के चारों कोने में हो रही है। 17 से 18 प्रतिदिन बलात्कार की घटनाएं Rajasthan में है। एनसीआरबी के आंकड़े कहते हैं कि सबसे अधिक महिला उत्पीड़न और अपराधीकरण कहीं हो रहा है तो Rajasthan में हो रहा है। चारों ओर कानून व्यवस्था है नहीं, जंगल राज ही जंगल राज है। और कभी भी राहुल गांधी, प्रियंका गांधी, कांग्रेस के नेता एक बार भी Rajasthan जाकर के पीड़ितों से मिलने का काम नहीं किए। 17 बार पेपर लीक होता है, अभी हमारे करोड़ी लाल मीणा जी उसके बारे में बताएंगे। यह Rajasthan प्रदेश है। Rajasthan प्रदेश में 19,422 किसानों की जमीनी कुर्की हो जाती है और तो और लोग आत्महत्या, किसान आत्महत्या करते हैं। हनुमानगढ़ में सूरज राम, सूरज राम हनुमानगढ़ के किसान कलेक्ट्रेट के सामने गहलोत जी को गाली देते हुए, कांग्रेस की सरकार को कोसते हुए, क्योंकि कांग्रेस ने वादा किया था, राहुल गांधी ने वादा किया था किसानों का कर्जा माफ करेंगे, वो सरेआम जाकर के फांसी के फंदे पे सूरजमल हनुमानगढ़ में लटक जाते हैं और कहते हैं कि हम, आपने वादा किया था, वादा पूरा नहीं किया, हमारी जमीन कुर्क हो गई। 19,422 किसानों की जमीनें कुर्की हो गई है। सर्वाधिक घुसखोरी अगर कहीं है तो Rajasthan में। करप्शन सबसे अधिक Rajasthan में एक सर्वे के मुताबिक 22% घुस-, घुसखोरी हर महीने बढ़ रही है। 98 विभाग में सर्वे में आया है कि 60% कर-, अ, करप्शन है। ये Rajasthan वही प्रदेश है, आपको ध्यान होगा, जयपुर में स-, जयपुर में सरकार के दफ्तर में सोने की सिल्ली मिलती है, 2.5 करोड़ रुपए मिलते हैं। इस प्रकार से वहां पे चारों ओर भ्रष्टाचारी भ्रष्टाचार है। माइनिंग माफियाओं के आतंक से संत विजयदास 551 दिन धरने के बाद आत्महत्या, आत्मदाह कर लेते हैं। यह Rajasthan की, अ, स्थिति है। इसको देखते हुए जो महिला के अत्याचार है, दुष्कर्म के 1,90,000 महिला अत्याचार के केस दर्ज हुए हैं। 30,000 से 35,000 केवल रेप बलात्कार की घटना Rajasthan में है। और इससे आक्रोशित होकर के बहुत बड़ी संख्या में किसान आक्रोशित होकर के युवा आक्रोशित होके, महिला आक्रोशित होकर के, सभी आक्रोशित होकर के कल एक तारीख को जयपुर में महाघेराव करने वाले हैं कांग्रेस और गहलोत सरकार के खिलाफ। बहुत बड़ा एक घेराव का कार्यक्रम होगा। शांतिपूर्वक शांतिपूर्वक जाकर के घेराव करने का काम Rajasthan के कोने कोने से आए हुए जनता वह घेराव करेगी और लाखों की संख्या में लोग आकर के कांग्रेस की जो हमारे सरकार है, जन विरोधी, जंगल राज कायम करने वाली महाभ्रष्ट सरकार। अब तो हर लोग यही कह रहे हैं कि महिलाओं पे दुष्कर्म नहीं सहेगा Rajasthan, आ, किसानों की हालत बदहाल नहीं सहेगा Rajasthan, युवा है परेशान नहीं सहेगा Rajasthan, इस प्रकार चारों ओर है जंगल राज नहीं सहेगा Rajasthan. इसको लेकर के कल बड़ा वहां पे महाघेराव का कार्य, महाघेराव का जो है सचिवालय का महाघेराव वहां की जनता, Rajasthan की जनता सरकार से त्रस्त होकर के, परेशान होकर के कर रही है। और आने वाले समय में कांग्रेस के इतने भी विधायक नहीं बचेंगे जो गिन सके कि कितने विधायक हैं। यही मुझे कहना था। हमारे साथ डॉक्टर किरोड़ी लाल मीणा जी हैं।